बोल बम हर हर महादेव तो आज हम लोग पहुंच गया है दुम्मा बॉर्डर पर और जैसे ही आप जारकन की सीमा में घुसेंगे आप देवघर की सीमा में घुसेंगे तो आप तीवी पर देखते होंगे अख़बार में पढ़ते होंगे कि इस साल जो है वो इतने सारे कावर कावरिया जो है यहां से किस तरह से आगे बढ़ रहे हैं उसके बाद कावरिया जो है वो अब यहां से अपनी यात्रा को किस तरह से करेंगे किस तरह से पूरा करेंगे और इसके पहले जो है जरा हम यहां पर अधिकारियों से बात करेंगे और यह जानेंगे कि कितने कावर तो आप लोग लगातार यहां पर गिंटी करते होंगे। के प्रॉक्स हो गए उसे क्रॉस भी कर जाएगा। अगर अभी तक की डेटा की बात करें तो अभी तक लगभाग एक अंदाजन कितने कावरिया यहां से क्रॉस कि होंगे। और खासकर यहां से गुज़रे हैं तो हम भी भाई यहां से अपना गिंती करवा के और घुज़ गहें कि भाई हमारा गिंती ने हो तो किसे काम चलेगा। सारे कावरिया घुस रहा है तो उनका गिंती हो रहा है तो हम भी अपना गिंती करवा लिए हैं। तो हम आप लोग अपने घुज़रे हैं तो यहां से क्या मनों कामना लेक्व बढ़ रहे हैं। कि जितना सांती से चले आए हैं उतना सांती से बावा आगे भी बेराफार कर देंगे हां क्योंकि मंदिर में भी खूब बीड़ रहता है पूरा गोल एक्दम लाइन लाइन लगा रहता है वह बहुत बढ़िया पिछले बार से अच्छी है पिछले बार से और अच्छा है पहली बार कानुभब कैसा लग रहा है यही कहुंगा रास्ता बहुत पढ़िया था कोई कर्ष्ट नहीं हुआ लगा था कि वस बाबा पिछे से धक्का दे को बुला रहा है आरे वावा चले आए अच्छा इपता है कि पहली बार में तो इतना चलने का आपको आगत भी नह उपर से यह अपना जल अस्तर पढा रह रहे थे मतलब अलगता ने थे ना षवह अलगा दाब बन division लगाल से बताई आब जो है वो आपक सब्सक्राइब यह एक हुटा अब पहले कर दो आपा है कि मैं 2009 से अप लगातार आ रहा हूं जी बदब लगभभा अभी एक बार भी केंशिल नहीं है किसी वीवर्स में बढ बाबा का भक्ति जो है जहां पर रुकते होंगे वहां पर भोजन करते होंगे भजनुजन तब गाते होंगे जी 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 अब बाबास जो मांगिया उससे कई गुना दे देते हैं जी गाते नहीं लोग ठोड़ा इंजुआई कर लेते हैं जब भजन गाते हैं आप लोग बहुत जो होता है अरे बाद बाद चोटु बाद देखिए कि टिकट लेलेकि अपना अपना जो है वो आगे बढ़ रहे हैं कहां से आरिये लोग पाद में जारकंड में हो गया लेकिन 25 साल पहले हम आया थे अभरी पहले बिहारे में था बाद में जारकंड में हो गया है उस में पश्मा बार है लेकिन 25 साल पहले हम आये थे अभरी पारीबार के साथ हाए है आपलो कुलरा परिवार निकले आस साथ मेंत कैसा लग रहा है नहीं लगए तो कच्छी रास्ता छोटा छोटा और आश्ता वाया गरता था जंगल में ठीच लेके जाना पुडता था अ पहले रात में हम लोग टॉच लेके चलते थे और रास्ते में जैसे जंगल भी और चाहता खाना रास्ता नहीं था रात में बहुत कम आदमी पार करता था तो यह पार पे साप करकर के जो है न उसमें चलने के लिए वहां आदमी पैसा देता था अगाज के पास बैट करके सब के बी कर गहाए उसके बाद निकलता नहीं आप अप्लों कहां से आ रहे हैं पाहूंतर द्दक लेकान के नहीं इतना थे क्लेंस मतलब कहा जाए मुश्कील मार को इतना हस्ते-खेलते-फेगाते पार कर लिए बहुत अच्छे आ रहे हैं कोई जी गणनी है लोग वह यहां से भी हस्ते-फुराते आगे बढ़ रहा हैं यह जुआ है कहां से आरहा है कैसा लग रहा है इस साल कानुभव कैसा रहा है इसलिए कि हम लोग हिंदु है हिंदू राष्ट बनाना चाहें ना तो देखें कि एक ऐसे यूनीक का वरिया भी हमको मिले हैं जो हिंदू राष्ट बनाने के लिए तावर या तरफ हैं जी मैं ज्यांग बहादूर यादो उत्तर प्रदेश जोनपूर जिला सिकारपूर का निवासी हूं मैं 16 साल हो यहीं दर्वार में आता हूं हमारी सारी मानोकामना पूर होती है मेरी नौकरी मिली मेरी खेती बारी hold घर दॉआ समस्चर कल रहा बाबा के नाम से इसलिए मैं हर जार आता हूं देखे कि कावर यात्रा में जो है वह आपको अलग-अलग कावरिया दिख जाएंगे आप कहा से आरे हैं अपी से अंपी से आरे हैं यह बताइए कि एम पी से किस जिले से हैं और आप कब निकले थे कि दोनों जोड़ा लगा के दर्शन करने जा रहा है तो मन में क्या मनों कामना लेकर जा रहा है मतलब कितना में शुरू किये थे 2007 कहां से यह उड़ा मिली कहां से यह जाना रहती है करने जाना होता है तो बीना बाइक के लेड़ी नहीं जाती है इंतजार बाइक भेजो आज पांच किलो से ज्यादा सामान लेना है तो भाई लेके चलिए तो नेके आएंगे नहीं तो नहीं जाता है जैसी सोच वैसे मिलता है एक बार मैं कितना किलो मिटर लगभग चल लेती होगी माली जी एक घंटे का टारगेट बनाते है तिन-चार किलो मिटर हो जाता है बापने लगातार चलना जो है वो बड़ा मुश्किल काम होता है बम जी कहां से आ रहे हैं नेपाल से रुकी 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 यह बताईए कि नेपाल से जो है चले आ रहे हैं और वहां पर माता जानकी का कहा जाता है कि माई का है है ना और यहां पर जो है वो संकर भगवान का ह तो यह बताईए कि यहां पर आके जो है वो अब सीमा से अंदर भी गुज गए वहां टिकट भी कटवा लिए तो कैसा लग रहा है अब बाबा के नगर के थोड़ा और नजदीक पहुंचे तो कैसा लग रहा है अच्छा लग रहा है है तो यहां कि प्रधान थो हमारे बाबा भूले के नगरी में आप जा रहे हैं और क्या मनोकामना लेकर सबसे पहले बताईए कि क्या मनोकामना लेकर ने का ने करा है और यह बताईए कि इस साल जो है वो मार्ग में किस तरह की वे वस्था की गई है वे वस्था बढ़ियां की रही है आप लोग कहां से आरे हैं आपसे मिलने का बहुत अच्छी नंगरी से तो आप वैसे भी हैं और अभी फिर से जारखंड का यहां से बॉडर शुरू हो जाता है तो कैसा लग रहा है बाबा कि नगर में क्योंकि यहां आप लोग जारकंड कहीं है लेकिन इस नगर में प्रवेश करने का अपना अनंद होता है कि जैसे बस पोंच गए हैं मुराद पूरी होने वाली है लाग वाद पोंगी क्या मुराद लेकर आए से बताईए तो यहां से बॉर्डर शुरू हो जाता है आप लोग कहां से हैं पहले जाएंगे वहां असनान करेंगे उसके बाद संकल्प उसके बाद हैं पहले भी हाई है आए नौसल से आड़ है जब पहली याई होंगी तो मन्नत पूरा हुआ पूरा हुआ बहुत लोग कहते हैं कि नहीं ऐसा इक्तिफाक हो जाता है कभी कभी किसी किसी के साथ सब को अपना-पना सोच मेरा हुआ तुम अलएहिसा कि मुन कि यहां सब्सक्राइब जेसी कतने एक लिए फैर में стал आ सबसक्राइब वित इसन्देव करने में तब से था और जा ने क्कड करा लिए हैं यहां पर जो है जारखंड नगरी से जब बाबा को जलूल चड़ा लिजेगा तो फिर क्या खरिदारी करिएगा और भी आप लोग तो आप लोग बता सकते हैं और यहां पर क्या प्रसिद्ध लोग ले के जाते हैं यहां से हम लोग चीवड़ा लेके जाते हैं शिंदूर लेके जाते हैं और धागा लेके जाते हैं पेड़ा लेके जाते हैं अचार भी बहुत प्रसिद्ध है अचार भी बहुत अचा लगता है यह मनो कामना पुरी होती जो भी आते हैं उनका पुरी होती है, है पिल्कुल सच है, सच में पूरा होता है, 101 परसेंट, पोचने में तो कितना बड़ा लगता है, हम लोग फ़र आये, दूसरे वर हम लोग का मुराद पुरा हो गया, ताम नचे पहले, इनका मनत मागी थे यहा आये थे, दूसरे वार इनका जोइनिंग लेटर आगया था, मतलब कुछ नहीं मागे उसके बावजूत, जो चाहिए था, वो मिल गया, मिल गया, मिल गया, पहले पे देखिए, कहा जाता है, कि मांगने पे तो मिलता ही है, लेकिन भोलेदानी से जो नहीं मांगा जाए, वो यातरा पर जाना है, बस बाबा का बुलावा आया, चल दिया, पहली बार आही है, कैसे नहीं, हम, जैसे मेरा ये बहुत दल्चस्पी होता है, कि यहां पर जो है, वो, कैसे दिमाग में ऐसी बावना जाग जाती है, कि इतना कस्ट वाला मार, इतना दुर्गम मार को जो है, पैदल चलने के लिए लोग तयार हो जाते हैं नहीं करस्ट नहीं है बस थोड़ा बहुत करस्ट है फिर वीच चल लेती है फांस किलो में तो थोड़ा सा रुखे पानी वगएरा पीदी होगी है ना बापरे पैर में इनके देखिए सूजन भी है पैर पूरा पुला हुआ है ओर शी लगादार चल रही है इस फूले की भघ्ति ही कह सकते हैं के इतना ऐसे बावजूद जो है कर रहे हैं पहले से शरू हो जाती है और यहां पे देखिए कि छोड़ी पम चले आहरे हैं नेपाल से थे लेकिन बड़ा दिक्कत होता होगा कितना किलोमेटर एक बार में चल लेते हैं किलोमेटर लेते हैं चालीज पार में कितना किलोमेटर लगभग चल लेते हैं चालीज पार थीस चालीज बीस अरे बाप रहे इतना चल लेते हैं वाप रहे वाप आपकी तो उमर भी हो गई चलने में बड़ा कर्स्ट हो रहा होगा क्या क्या जाए रहा है बॉले ना कि बाबा के वाक्त जो होते हैं वो अपने आप में बहूत खास होते हैं य। जितना जिस यून्च के बारे में लोग सोच नहीं सकते कि इतना दूर्गं मार को कोई पैदल चल सकता है उसको वो लोग कर्मेडर दिखा देते हैं और एक साल दो Snow लेते हैं ement हमारे पम मिल वह हैं, और यह जो हैं हम लोगों को बहुत प्यारा भजनाथ सुनानेए वाले हैं बाबा उप्लाइए कही बता यह बाम कों सा भजन अझय ठीट जान्ते हैं । बहुत जादा भजन हो जानते हैं। वही ले लेंगे भजन सुनाईये नहीं का दूए अस्तुति सुनाईये सुनाईये नमामी श्रमीशान निर्वाड रूपम विभुंव्यापकंब्राम वेदश्वरूपम निजम नेर गुडम नेर विकलपम निरिहां चिदाकास माकास बासंबरे हम निराकार मौकार मूलाम तुरियां गिराजान गोतीत मिशां गिरिशां करालाम माकाल कालाम क्विपालाम गुडागार शंशार पारम नतोहम तुशारा दिशंकास गौराम गभीराम मनो भूत कोटी प्रभासी शरीरं त्रनमाली कलोली नीचारु गंगा लशद भाल बालेंदु कंठे भुजंगा चलत कुंडलाम रो सुनेत्राम विशालाम प्रशन्ना नना नील कंठम दयालाम निगादीश चरमाम बरम मोंड मालाम प्रियम शंकरम शर्वनाताम भजामी प्रशन्डाम प्रकिस्टाम प्रगलभाम परेश्टाम अखंडाम अजंभान कोटी प्रकाशं त्रयाशूल निरमूल नमसूल पानिम बजिहां भवानि पतिम्भाव गम्यं कलातित कल्यान कलपांत कारी शदास जनानंद दाता पुरारी चिदानंद शंदोह मोह पहारी प्रशीद प्रशीद प्रभुमन थारी नयाव तुमानात पादार विन्भाम बजंति अलोके परेवा नराणां नतावा शुकं शांति शंतापनासं रशीद प्रभोशर्व भूता दिवासं नजानाम योगं जपं नेव पुजां नतोहं सदासर्वदासं भुतुब्यं जराजन्म दूखोग तात प्यमानं रभोपाई आपान मामीश शंभो रुद्राष्ट कमितं प्रोक्तं विप्रेण हरतोसे ए पठंत नरावग्त्याते शाम शंभो प्रशीद ती उलपार्वती पते हारा हार माहादी बोलबाम कि Choice in आप उन्ण स्वाद पर पहुंच गया हैं और स्वाद की बात हम लोग इसलिए करते हैं क्यूंकि लोग जो है वो शक्ति कहां से मिलेगी इतना लंबा रास्ता चलने की तो लोग जो है वो खाते-पीते आगे बढ़ते हैं तो यहाँ आने के बाद जो है वो इतना लंबा पढ़ाओ पार करने के बाद जाते लोग फलाहार पे आ जाते है। इसलिए देखें की यहाँ आप जूसी की भी विवस्ता रखी गई हैं उसके लावा अगर पो जबहुजन करना है तो भोजन भी बनाकर गण है हैq लेका हैंब आप लो कहां से के लाएं में ने फांटशर्तु टरेटी दहीचुडा इसमी लोग खाते होंगे यहां पर जकंड नहीं हैं जचाते हैं करके और यहां से फिर अपना आगे बढ़ेंगे कहाई कि हम लोग तो फ्रेंगे जैदा फॉल उल्खाते हैं ना हम लोग वह जो है सही बम आते हुए चल चलते हैं एक बम यहां पर इनकर रहाएं गया है को हाँ पर लाइन हम लोग भी जो है अब चलिए यहां से आगे बढ़ते हैं आपको मिलेंगे अगला पड़ाओ पर इस पड़ाओ पर इतना ही बोल बाम हर हर महादेव